तो हेलो एंड welcome again दोस्तों।
हेलो एंड welcome again.
लियो ने तो जो आग लगा रखी है भाई, लियो की एडवांस बुकिंग भाई साहब, मतलब ऐसा तो सोचा ही नहीं था, एज्यूम ही नहीं करा था कि अभी मूवी को पूरा रिलीज होने के लिए कल का दिन बाकी है, मतलब 18 तारीख पूरी कल बाकी है और आज 17 तारीख में ही शाम 6 बजे तक की अभी रिपोर्ट के बारे में बात करेंगे।
लियो ने आग लगा रखी भाई साहब, नहीं करा अठारह तारीख पूरी है और तारीख शाम छः बजे
शाम 6 बजे तक ही इसने जो धमाल मचाया है और उसके बाद अभी जो टेन दस ग्यारह बजे तक जो भी अपडेट आएगी या बारह रात बजे, रात के बारह बजे तक जो भी अपडेट आएगी वो कल सुबह डिस्कस करेंगे।
शाम छः बजे तक माल मचाया है और उसके बाद अभी जो दस ग्यारह बजे भी अपडेट बारह रात रात बारह बजे आएगी, वो कल सुबह डिस्कस करेंगे।
बट लेकिन आज 6 बजे तक, मतलब 17 तारीख 17 अक्टूबर शाम के 6 बजे तक जो धमाल मचाया है, जो कलेक्शन देखने को मिल रहा है भाई, मैं यकीन नहीं कर पा रहा हूँ कि लियो इतना भयंकर कलेक्शन कर सकती है।
बट लेकिन आज छः बजे सत्रह तारीख शाम छः बजे कलेक्शन देखने को मिल यकीन नहीं कर पा रहा हूँ लियो इतना कलेक्शन
ये मतलब थालापति विजय की ऐसी फ़ैन फॉलोइंग भाई, आंखें फटी की फटी रह जाएंगी आपकी।
रह जाएंगे आपकी।
125 करोड़ की एडवांस बुकिंग पूरी दुनिया से ये मूवी कर चुकी है।
एडवांस से ये
सिर्फ एडवांस बुकिंग लोगों की फर्स्ट डे की कलेक्शन होती है ये, क्योंकि रनिंग ऑडियंस भी जाती है उसके बाद वहाँ पर टिकट वगैरह खरीदते हैं, लेकिन ये सिर्फ ये मूवी सिर्फ एडवांस बुकिंग 125 करोड़ कर चुकी है, जिसमें सबसे बड़ा हाथ किसका है, ओवरसीज़ का है, साउथ का तो है ही है।
एडवांस लोगों होती है, रनिंग ऑडियंस ये मूवी सिर्फ एडवांस बुकिंग है जिसमें बड़ा हाथ ओवरसीज का तो है ही।
अगर ये मूवी हिंदी से नेशनल चेन्स में आग लगा देती, हिंदी से नेशनल चेन्स का अगर ये जो साठ गांठ उनसे नहीं बैठी थी, अगर हिंदी से नेशनल चेन्स में ये वो साठ गांठ बैठ जाती तो भाई साहब ये मूवी कितना कमा ले जाती, भयंकर कमा ले जाती।
अगर ये मूवी आग लगा का वो साठ गांठ बैठ तो भाई साहब ये मूवी इतना कमा भयंकर कमा हिंदी से उतना अच्छा
हिंदी से उतना अच्छा रिस्पांस अभी नहीं देखने को मिल रहा है। हालांकि हिंदी से ये बुकिंग ओपन हो चुकी है और हिंदी की शायद अभी काउंट भी नहीं करा गया है, सिर्फ तमिल का और ओवरसीज़ का मैं बताऊंगा तो तमिल लैंग्वेज में ये मूवी क्या आग लगा रही है भाई, तबाही, बिल्कुल तबाही कह सकते हैं।
हिंदी से ये और हिंदी इसका लैंग्वेज लगा रही है भाई,
तो इंडिया के अंदर तमिल से अगर मैं बताऊं तो आज शाम छः बजे तक टू डी में 24.44 करोड़, इट मीन्स ये 24 करोड़ 44 लाख की एडवांस बुकिंग ये ले चुकी है, जिसमें से 12 लाख टिकट बेच चुकी थी दो सौ रुपये प्राइस के साथ, एवरेज प्राइस के साथ, जहां पर 6150 सोच है।
इंडिया के अंदर टू करोड़ जिसमें बारह लाख टिकट बेच चुकी के साथ प्राइस छः हज़ार एक सौ पचास।
तमिल आईमैक्स का अगर मैं बताऊं तो सड़सठ लाख की एडवांस बुकिंग ये ले चुकी है, जिसमें से 8,330 टिकट ये बेच चुके हैं नौ सौ पैंतालीस रुपये के एवरेज टिकट प्राइस के साथ, जिसमें से बयालीस सौ जिनके खाते में जाते हैं आईमैक्स पर।
का अगर मैं बताऊँ चुकी है आठ हज़ार तीस रुपये के एवरेज टिकट प्राइस बयालीस खाते हैं आए तमिल लैंग्वेज सिंगल
तमिल लैंग्वेज की बात चल रही है, सिंगल लैंग्वेज। तेलुगु से अगर मैं बताऊं तो टू डी से आया है दो करोड़ तीस लाख की एडवांस बुकिंग, जिसमें से एक लाख सात हज़ार टिकट ये बेच चुके थे शाम छः बजे तक, और एवरेज प्राइस थी एक सौ इकतालीस रुपये के आसपास, जिसमें से ग्यारह सौ पचास सोज इन्होंने कवर कर लिया है टू डी में।
टू डी से आया है दो करोड़ एक लाख सात हज़ार बेच छः बजे और एवरेज प्राइस थी सौ इकतालीस रुपये के आसपास, ग्यारह सौ पचास सौ कवर कर लिया है।
टोटल इनका बनता है सत्ताईस करोड़ चालीस लाख की एडवांस बुकिंग।
इसका बनता है सत्ताईस चालीस एडवांस।
भाई साहब ये है तबाही बिल्कुल, क्योंकि गदर टू की ओपनिंग क्या थी, गदर टू की ओपनिंग I think तीस या बत्तीस करोड़ के आसपास थी, या फिर ज़्यादा से ज़्यादा पैंतीस करोड़ के आसपास थी गदर टू की फर्स्ट डे की इनकम।
बिल्कुल क्या थी ज़्यादा ज़्यादा आसपास थी गदर
और ये मूवी आज कल का पूरा दिन बाकी है और अभी दस बजे तक, ग्यारह बजे तक, बारह बजे तक ये ये इतनी ज़्यादा बुकिंग, क्योंकि हर मिनटों में, मैं घंटे भी नहीं बोलूँगा, मिनटों मिनटों में डेटाज बदल रहे हैं, बुकिंग इतनी भयंकर लेवल से चल रही है।
पूरा दिन और अभी दस ग्यारह बारह बजे तक इतनी ज़्यादा तो बदल रहे से चल रहे
बाई गॉड लियो के लिए पागलपन चल रहा है, ये ऐसा ज़बरदस्त पागलपन नहीं देखा यार कसम से। देखो बॉलीवुड में पठान और जवान आई, लेकिन पैन इंडिया मूवी का कोई नाम नहीं चल रहा था इस साल, बट पैन इंडिया मूवी इस तरीके से आएगी किसी ने उम्मीद नहीं करी थी। लियो ने ना आग लगा दी भाई, जवान पठान एक तरफ क्या ही चल रहा है, लियो ने जो तबाही लगा रखी है, जो आग लगा रखी है, अमेजिंग, सुपर अमेजिंग। टोटल ये टिकट अभी तक कितना बेच चुके हैं, तेरह लाख सत्तर हज़ार, जिसमें से सात हज़ार तीन सौ तीस सौ ये अपने खाते में रख चुके हैं। तो इसी के साथ अगर मैं सिंगल सिटीज़ के बारे में बताऊं कि वहाँ की कितनी कितनी बुकिंग इन सिंगल सिटीज़ से हो चुकी, लाइक बेंगलुरु से अगर मैं बताऊँ तो आठ करोड़ की एडवांस बुकिंग ये ले चुके हैं। चेन्नई से अगर मैं बताऊँ तो तीन करोड़ बावन लाख की एडवांस बुकिंग ले चुके हैं। कोयम्बटूर से अगर मैं आपको बताऊं तो एक करोड़ पचास लाख की ये एडवांस बुकिंग ले चुके हैं। कोची, कोची से मैं बताऊं तो एक करोड़ चालीस लाख की एडवांस बुकिंग वहां से ले चुके हैं। ये है कुछ एक बड़ी बड़ी सिटीज़ की, और भी हैं, ऐसा नहीं है कि सिर्फ यहीं पर चल रही है, और भी जगह बुकिंग चल रही है, बट वहाँ से इतना फ्लेक्सिबल है, मतलब डेटा वहाँ से एक्चुअल या फिर ऑफिशियल डेटा नहीं आया है, ये मेकर्स की तरफ से ऑफिशियल आया था, इसलिए मैंने आपके साथ ये शेयर कर दिया।
मतलब डेटा वहाँ डेटा नहीं आया है, ये
हिंदी का अभी ढंग से डेटा नहीं आया है, वही मैं कह रहा हूँ ना, हिंदी एक इतनी मेजॉरिटी लेवल की ऑडियंस है, कोई भी मूवी, और वो चीज़ हमने जवान के टाइम पर देख रखी है, जवान के टाइम पर देख रहे हैं साढ़े पाँच सौ करोड़ सिर्फ हिंदी से ये मूवी कमा चुकी है जवान।
अभी वही की ऑडियंस है। हमने जवान के टाइम पर देखा
अगर वही साढ़े पाँच सौ करोड़ लियो को मिल जाएंगे तो, तो ये कहाँ जाएगी भाई, <laughs> आग लगा देगी।
को मिल जाएंगे कहाँ जाएगी
मतलब पंद्रह सौ करोड़ कब हो जाएंगे इस मूवी के, किसी को पता नहीं लग पाएगा।
मतलब पंद्रह सौ हो जाएंगे पता नहीं
एडवांस बुकिंग का कलेक्शन हिंदी का अभी जोड़ा ही नहीं गया है, कल तक शायद हिंदी की भी फाइनल रिपोर्ट आ जाए, अगर वो आ गई तो यस यहाँ पर डेटा और ज़्यादा बड़ा मिल जाएगा।
जोड़ा ही कल तक अगर यस
अभी तो एक सौ पच्चीस करोड़ अभी कर चुकी है, तो भाई साहब फर्स्ट डे कितनी कमा ले जाएगी, डेढ़ सौ करोड़ से ऊपर जाएगी ये मूवी डेफिनेटली।
अभी तो अभी कर भाई ऊपर जाएगी।
केरला का बताऊं तो लगभग केरला से ये मूवी पाँच लाख सत्तर हज़ार टिकट बेच चुकी है।
केरला से ये मूवी सत्तर हजार बेच
चलो ओवरसीज़ में चलते हैं। ओवरसीज़ में तो भयंकर तबाही मच रही है। वही चीज़ ना कि ओवरसीज़ में एक डेढ़ महीने पहले से ही बुकिंग ओपन हो चुकी थी, बुकिंग चल रही थी, और वही चीज़ यहाँ पर अब हमें रिजल्ट देखने को मिल रहा है।
वही ओवरसीज में पहले से चल रही थी और वही चीज
मलेशिया से मैं बताऊँ तो चार लाख यूएस डॉलर, मतलब लगभग तीन करोड़ तैंतीस लाख के आसपास ये मूवी कमा चुकी है, मतलब प्री सेल्स में एडवांस बुकिंग ये टिकट बेच चुकी है।
मलेशिया से चार लाख यूएस डॉलर मतलब लगभग करोड़ तीस लाख के आसपास ये बेच
यूएसए से मैं अगर बताऊं तो सोलह सौ पैंतीस सौ जिसके खाते में है, चौवन हज़ार दो सौ टिकट ये बेच चुके हैं और one point two million US dollar का ये कलेक्शन सिर्फ एडवांस बुकिंग से कर चुकी है।
मैं अगर बताऊं तो सोलह सौ खाते बेच चुके हैं। यूएस डॉलर का ये कलेक्शन एडवांस एडवांस इस साल में
और एडवांस बुकिंग में इस साल में इतनी बड़ी कलेक्शन, मतलब वन मिलियन कलेक्शन तो कोई कर ही नहीं पाया था, ना जवान थी ना पठान थी, सिर्फ लियो।
ना पठान थी सिर्फ
भाई साहब लियो ही चल रहा है, पूरी दुनिया में लियो चल रहा है, ना कि सिर्फ इंडिया में, पूरी दुनिया में लियो चल रहा है।
चल रहा है।
<clears throat> इसी के साथ लियो को लगभग सैंतीस देशों पर चलाया जाना है, सैंतीस देशों पर रिलीज करा जा रहा है, जिसमें से तीन सौ पचास सिटीज़ को ये कवर अप करेंगे।
लियो को लगभग सैंतीस है, जिसमें से तीन सौ पचास कवर अप पचास
तीन सौ पचास मतलब साढ़े तीन सौ शहर को ये लोग कवर अप करेंगे, जिसमें से दो तीन कंट्रीज तो ऐसी हैं जिसमें पहली बार इंडिया की कोई पहली फिल्म रिलीज होगी जो चलेगी, वो लियो है।
कवर अप करें। जिसमें से तो
कौन सी?
वो लियो है, लाटविया, स्लोवानिया, स्लोवाकिया।
लाटविया हो गई, स्लोवानिया हो गई और स्लोवारिया हो गई। ये जो कंट्रीज हैं, ये तीनों कंट्रीज और भी होंगी, बट ऑफिशियली अभी यही तीन का नाम आया है और इन तीनों पर ये मूवी, मतलब इंडिया की कोई पहली मूवी यहाँ जाकर चलने वाली है।
ये जो का नाम आया है और तीनों पर
तो भाई ये है तबाही, ये है लियो की फ़ैन फॉलोइंग, ये है लियो का धमाका भाई साहब।
है है तबाही ये है लियो
और मैं ये फिर से कह रहा हूँ कि ये सिर्फ अकेले थालापति विजय का दम नहीं है। ठीक है, थालापति विजय की फ़ैन फॉलोइंग है, yes I am the huge fan of him, but but यहाँ पर संजय दत्त का बहुत बड़ा हाथ है, अर्जुन सरजा का बहुत बड़ा हाथ है।
but बहुत बड़ा
अगर ये मूवी कितना लाइफ टाइम कलेक्शन कर सकती है, अभी कुछ प्रिडिक्शन अभी नहीं करेंगे क्योंकि हर टाइम आंकड़ा बदलते नजर आ रहा है।
हाथ है ये नहीं करेंगे आ रहा है।
भाई साहब हज़ार करोड़ डेफिनेटली टच करेगी, ईजिली टच करेगी।
हज़ार करोड़
फर्स्ट डे इनकम डेढ़ सौ करोड़, ओपनिंग डेढ़ सौ करोड़ से होने वाली है, डेफिनेटली होने वाली है।
फ़र्स्ट डे डेढ़ सौ होने वाले होने वाले।
तो आप लोगों की क्या राय है, क्या ये मूवी दो सौ करोड़ की ओपनिंग कर सकती है? अगर कर सकती है तो नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बता के जाना।
सकती है
बाकी मिलते अगली वीडियो में, जय हिंद।
बता के जाना। मिलते हैं वीडियो में।